मैं हूँ हैदर वहीर, मैं हूँ मोहिज जाफरी और आप देख रहे हैं अजेंडा 360 वेलकम टो अजेंडा 360, आज एक बड़ी इंट्रेस्टिंग डिवलप्मेंट इस हफते हुई है लीगल फील्ड में और हम उसको एक्स्प्लॉर करने की इस तरह कोशिश करेंगे कि सब हमारे साथ अगर चलें अटर्नी जेनरल फर पाकिस्तान सबसे उचा उधा होता है एक वकील के लिए जनाब कैप्टन रिटायर डैनल मनसूर खान जो हैं वो इसके ओपर फराइज इंजाम दे रहे थे सुनने की सवाब दीत है या नहीं बलकि इस बात पर इस माद है बादनियतलि की पर मबवर है Va. उसको जमा करने का तरिका जरी जो है वह गैर खास तोर पर एक जाज के साथ उसको को जमा करने का तरीका एक जजज के उपर जासूसी से अगर जमा किया गया है मुबएना तो पर तो वो सरान गेर कानूनी है और इंडिपेंडनेंस अफ़ जुडिशरी को थ्रेटन करता है इसकी बहुत हेरिंग्स हुई कई दो दर्जन से जादा हेरिंग्स हो चुकी है उसके साथ जासूसी की टैक्स मेरिट्स जान जाए किस तरह जी आफ की किन अपके बच्चे जान के बार जार जुडिधąż के लिए ये कहा है कि मेरे बच्चे और मेरी जाज़ग्स वो मेरी डिपेंडनेंस नहीं है और कानून के अंदर income tax के इंदर declaration गोश्वारों में आप अपनी जब मालियत जाहिर करते हैं तो आप अपनी wealth के अंदर सिर्फ उन लोगों के नाम पर ऐसासजाद जाहिर करते हैं जो आपके अपने नाम पर असाऽ ना हो लेकिन उन लोगों के नाम पर घुथ आपके के आसेट्स हैं, वो उनके अपने जराय आंदन से हैं, मेरा उसमें कुछ लेना देना नहीं है। इस बात को बावर सतार साब ने सामने रखते हुए, इमरान खान साब की जाती वेल्थ स्टेट्मेंट और टैक्स स्टेट्मेंट से भी कंपेर किया था, जिसके अंदर काफी क्लिरली ये सामने नजर आ रहा था कि खान साब की जो वेल्थ है, उसका मजमुआ कहां से हुआ है, इसके उपर, काजी साब के उपर से कमसकम बहुत बड़ा सवाल या निशान खड़ा किया जा सकता है, ये मामला आगे बड़ा, वहीद साब तो अटरी ज करेंड कर रहे थे, फिर अटरी जेनरल साब आए, और उन्होंने शुरुआत में ही एक ऐसा इल्जाम लगा दिया जिस जुडिशरी पे, जिस इल्जाम की स्पिसिफिक सम रिपीट नहीं कर सकते, क्योंकि जुडिशरी के एक मेंबर, जिस्टिस मरगूल बाकर साब ने, ये और्डर में लिखा कि जो इटरी जेनरल साब ने कहा था, जो इल्जाम लगाया था जुडिशरी पे, या तो उसकी सुबूत दें, या फिर माज़रत करें, और माज़रत इस शकल में आई वईज साब कि एटरी जेनरल का इस्तीफा आया, और उपर से लौ मिनिस्ट्री कहती है कि इन से इस्तीफा लिया गया, और पर लौ मिनिस्ट्री जवाब जमा कराती है, और कहती है कि ये तो ये खुद ही कर रहे थे, अब वईज साब एंटी करॉप्शन यूनिट है, वो एक जज़ के पीछे पड़ गया है, अन्होली हेस्ट आग्यू की गई, कि उसने किस त कुछ में इल्जामात लगाने में अगर अगर एटरिनी जेनरल साब ने एक जज़ के वज़ाए कुछ और जज़ इसके उपर इल्जामात लगा दिये, तो क्या ये कोई नया सिलसला है? लेकिन पहली बात ये है कि ये केस जो है, वो इवन इटरिनी जेनरल साब ने जब सासे उनकी जो बेगम के नाम पे थे, वो भी डिकलायर करने चाही थे और उन्होंने नहीं किये, और उसके बाद वो बात एक्चली उस तरफ ले जा रहे थे, जिसका तालुक इस चीज़ से था कि वो बेसिकली वो अमूमी तोर पे दिखाना चाह रहे थे, कि किस तरह से एक जज़ के हवाले से केस क्यूंके है तो शायद बाकी जज़ साहिबान है, वो किसी वज़ा से उनमें से कुछ हो सकता है कि सिंपथेटिक हो ऐसे जज़ के हवाले से. नहीं कहा नहीं? उन्होंने, मतलब इस तरफ उनका इशारा था, उसके अगली तारीख में 20 मिनट बाद ब कालिजाइज करें या सबूत पेश करें. अब वो अटरीन जैनल साहब ने या तो तीन चीज़ा हो सकते हैं, या तो उनकी अपनी स्टाटिजी का ये हिस्सा था कि बेंच को बैक फूट पर पहले डाला जाए, या तो ये एक तैह शुदा फैडल गवर्मेंट की ये भी मुम्किन है कि शायद उन्होंने ये इमेजिन नहीं किया था कि रियाक्शन इतना ज्यादा आ जाएगा. अजामशन तो मेरे खाल से यही होगी, कि ये एक सोचा समझा मनसूबा था. ये अटानी जेनरल साहब की इस ही केस के अंदर पहली बार गेर रवायती तोर पे एक जज़ पे इल्जाम लगाने की कोशिश थी. देखें, अगेन इसकी डीटेल में हम नहीं जा सकते. कीपिंग इन माइंड कि काजी फाइज ईसा साहब खुद भी एक जज़ है. उन्होंने जिस तरह काजी फाइज ईसा साहब के केस को अड्रेस किया है, इन दो दरजन हेर खुमत जाहर है कि जब उनकी पैरवी उनके केस की कर रहे हैं तो अजमशन होगी कि वो हर चीज में उनके साथ ही थी. और रिमोर्स भी ये बात जो भी बात थी, उसके कहने की अगली डेट पे भी रिमोर्स फुल नहीं नज़र आई थी, और साथ भी नज़र आई थी. फिर नहीं उनरे अकेला चोड़ खरूँर दिया गया. अगिए फैक्चुलिय ये चीज़ तो नहीं पता, अप्त लेक्ड़ूर भात, उर्फयूर थी तो ने कृर्बांई तो देखें वो होती है ना कि जो खुद से दी जाए तो इससे कृर्बानी नहीं कहते हैं. नफ meant ए झो ये एक अच्छी स्ट्राटिजी नहीं होती, ये और बात है कि शायद ये अखलाकी और कानूनी तोर पे भी बात करने की नहीं होती, लेकिन इसमें जाए बगार के बात exactly हुई किया थी, ये बात तो रिपोर्ट की जा सकती है, कि वो एक जुडिश्री पे वार समझा गया था, जो भी उन्होंने कहा, एक चीज आगे भी है, तो आप सारे जाज़ेस को युनाइट कर दें, अपने खिलाफ ये पता नहीं, किस तरह की लिगल स्टार्टिजी हो सकती है, अगर ये लिगल स्टार्टिजी थी, लेकि इसा साब की पेटिशन का बन्यादी नुक्ता ये है, क ये बन्यादी पर मबनी तश्वीश थी, जिसका असल मकसद कुछ और था, अच्छा, अब इस से एक कदम आगे, जो मनसूर साब का इल्जाम था, वो सिर्फ उस जासूसी के इल्जाम को मजीद पुखता करता है, क्योंकि उनका जो इल्जाम था, बगएर इल्जाम को रिप जानने के लिए भी एक गहर रस्मी और गहर मामूली तफ्टीश की जरुट है, और तो यह ऐसा सच भी है, पहली बात तो यह नो कोई सबूत है नहीं इस चीज़ का जाना है, अच्छा, एक गहर रस्मी गहर मामूली वकील होना आपको जरूरी है, अगर आप जैजजिस को इस तरह अड्रेस करें, देखें, अन्वर मनसूर खान साब बहुत जी, एक लॉट मिनिस्टरी है, उसका एक एक एसेट्स कंट्रोल यूनिट है, जो बाई वन अंक्लिर ओर्डर अव दे सुप्रीम कोर्ट बनता है, और उसके अंदर ताकत भूक इस तरह दी जाती है, कि व मज़े से वो ऐसेट्स रिकवरी यूनिट अपना काม कर रहाु है, शासदानोंगे खिलाफ और एक खमसकम जचजच्छ बे क्लाफ। वो ऐसेट्स रिकवरी यूनिट एक रिपोर्ट बनाता है, उसी दिन वो रिपोर्ट उसेट्स रिकवरी यूनिट को एक jardारी अती है से बहुत जादा इफिशेंटली ये वाला काम होने लग गया जो कि इस तरह विशारा करता है कि शायद यहां पर हर चीज प्लैंट थी कि मिल के करना क्या है और इसका नतीजा क्या निकलना चाहिए तो एकदम से अनुल मनसूर खान साब अकेले और नायाब क्यों पाए जा रहे हैं स्टीम को मेरा निक खाल के वो पर विव बड़ा कर रहे हैं उन्होंने मेरे खाल से जो बात किया है वो तो बेसिकली जुडिशनी का मतनाजा बनाने की एक स्ट्राटिजी लगए है पूरा सिलसला जो है उसमें एक जज जो कि इस तरह के फैसले करता आया है इल्जाम ये लगता है कि आप चाहते हैं कि वो चीफ जस्टिस ना बने क्योंकि आगए जाके उसने यही लाइन पकड़नी है तो असल नियत जो है और मकसद उसको हटाने का उसके असासे या उसकी बेगम के नाम के असासे नहीं यह उसकी नाम के यह यह इल्जाम है इस पूर्टिशन में हम जविजा तो हम ज़रा टेकनिकल थोड़ा में खाल से जादा हो रहे तो शुरू में तो ना करें और आप हैदर वही तो या मुछ जाफरी हो या आप आप हो तो एक इंकम टैक्स का असिस्टेंट कमिशनर आपको नोटिस भेजता है और उसमें लगबग ये कहता है कि आप शो कॉस दिखाईए आप दिखाईए कि ये आपने क्यों नहीं किया वही है अल्जाम ना पर्टिशन में कि असल ये इशू इंकम टाक्स का था और इसको भी उठाया सिर्व इसलिए गया क्योंकि असल में उनको जूडिशरी से हटाना जो है वो मकस्द था जिसका तालुक उनके गोशवारों से था ही नहीं तो अगर ये शुरुआत में ये प्रॉब्लम है तो फिर अन्वर मनसूर खान तो उसका मनतकी अंजाम लेके पहुँचे ना कुर्ट नहीं देखें तो आउट अफ दा बॉक्स कोई ऐसी चीज़ करने की जरूरत महसूस की उन्होंने कि जिससे मुतनाजा बनाया जाए सारे चकर को डिरेल किया जाए बेसिकली और जब ये बात कामयाब नहीं हुई तो अन्वर मनसूर साब को आगे बस के सामने फेक दिया गया अब ये एक म पता था बिल्कुल और है तिंग काफी बिलीवबल बात है अगेन मुए फैक्च्वली तो नहीं कह सकता है कि एक अपने जहन से एक जो वो एक शक होता है जो उसमें मुझे तो नहीं लगता कि ये बात जो है वो किसी एक इनसान के दमाग की इखतरा हो सकती है इस तरह डिरे इनसान के लिए इस हद तक नहीं होती वा बात पंद्रा जज़स पे देखें ये पहली दफा नहीं हुआ है जी तांसूर साब के बारे में, मैं सिर्फ यही कह सकता हूँ कि बहुत मंजहवे वकील है, बहुत ही एक तवील तजर्बा है, आटर्नी जेनरल ये दूसी दफ़ा बने थे, आडवोकेट जेनरल ये रह चुके हैं, सिंधाई कोट बार के प्रेजिडेंट ये रह चुके हैं, तो आगे फैडल गवर्मेंट के लिए काफी खाई थी इस केसमें वर्ना, तो अब दे वांट तो स्टार्ट अन्यू, फरोग साथ खुद शायद इसमें आर्ग्यू करेंगे, खुद पार्टी भी हैं, इंडिविज्यूली भी पार्टी हैं, लेकिन लास्ट टाइम जब आ परसन है वो पार्टी, तो हो सकता है कि वो खुद भी आएं आर्ग्यू करने के लिए, लेकिन ये सारी चीज थोड़ी डिस्टेस्ट फुल रही है, और एक मुकादमा जो बहुत लंबा चलके एक तरफ जा रहा था, उसको फिर से डिरेल करने की एक कोशश नजर आई है, अ ये कॉमेंट्स में से ये लग रहा है कि जजज अपने आपको इतसाब से मुस्तस्ना ना समझें, और काजिफाई जीससाब का के वकील साब का और दीगर वुकला का ये कहना है कि यहां ये हम नहीं कहना चारे है कि जजज अपने आपको इतसाब से मुस्तस्ना या बालतल कह लेकिन जुजेस के Pete आड़ में जुडिश्री पर हमला नहीं होना चाही है या किसी जच पर हमला नहीं होना चाही है जुडिश्री से अलाइधा करने की और अब federal government इससे पीछे हटते वे नजर आ रही है देखें अभी तो इस बयान से पीछे हटते वे नजर आ रही है इस case में तो वो बयान उनका देना ही दिखाता है कि वो इस case से पीछे हटती वे नहीं नजर आ रही है अच्छा आप लोग की क्या रहा है? facebook.com agender360 agender360 इस सेग्मने हम बात करेंगे इस हकूमत के current defense के हमाले से जो के काफी rocky situation में से निकलते निकलते अब में खाल से एक standard बुराई की तरफ है मजीद बुराई नहीं हो रही शायद महिंगाई जो थी उसका उसका जो ज़्यादातर हिट था वो अब ले चुकी है यह हकूमत popularity के हमाले से उसके अलावा जाफी साब देखें एक वो महिंगाई थी जो के कुछ macro economic factors के वज़ा से हुई कुछ inherited factors के वज़ा से हुई कुछ IMF के पास देर से जाने के वज़ा से हुई मुलक के पास पैसे नहीं थे इस वज़ा से हुई कुछ हमारे structural बुराईयों के वज़ा से हुई वो तो हमेशा से थी कुछ लेकिन recently हमने देखा कि जब macro economic factors कुछ थोड़े से imports कम करने की वज़ा से, savings बढ़ाने की वज़ा से, interest rate बढ़ाने की वज़ा से कुछ थोड़े stabilize होते हैं अगर हमें नजर आ भी रहते तो वहाँ पर mal governance पर आ गई चाहे वो आटे का बहरान, चीनी का बहरान हो गया या गैस लीक हो गई तो जहां पर अब stabilize थोड़ा बहुत होना था आपने बड़ा, I think I completely agree आपने जो love's use किया miss governance नी, mal governance यानि के सिर्फ बुरी हुकूमत साजी नहीं, बलके बदनियती या फिर मश्कूप तरीके की हुकूमत साजी है और यह जो हम बहुत बातें करते रहते हैं बुज़ार साब क्या नया पाकिसान बनाएंगे, हमुद अज़ार से ज़ादा मिस गवरेनेंस ही है या कुछ और, उसमें अब ज़ांगी तरीन साब का नाम आ रहा है, उसमें बक्तियार साब का नाम आ रहा है उसमें ये अली ज़ादी साब का नाम आ रहा है, अब ये वो लोग नहीं हैं कि जिनको आप बज़दार के हैं या मैमूद खान के हैं जादी साब का ये गैस लीग से तो मैंने उनको नेसेसरिली क्लिरली जोड़ूँगा क्योंकि गैस लीग का तो एक अगेन एक स्टैंडर्ड गैस लीग थी या सोया बीन लीग थी या कुछ और था अब पता नहीं है एक्जाक्ली जादी साब को आप बिलकुल इस वाले रविये में बुजदार साब से ही जोड़ेंगे यानि कि उनकी वो जो भी करते हैं वो इन दे रैल्म अव इनकॉंपिटेंस होती है नहीं मैं नहीं ये नेसेसरिली अग्री करता लेकिन मैं ये कहता हूं कि जो बहुत पराने वैसे हमें बदलने चाहिए उसकी डीटेल जो है ना एक्सपरटीज है मेरी कि उस पर मैं जादा कह सकूं लेकिन ये बात जरूरे कि अगर अबी तक वज़ाहत नहीं आई सामने कि ये अमवात क्यूं हुई आई सोयबीन की वज़ा लीक की वज़ा से हूँ गैस लीक की वज़ा से हूँ एक चीज़ क्लियर कर दूँ चौदा लोगों के अमवात हुई है कराची में ये भी गावरनेंस का इशु है वीडियो कैमरा लेके जिस किष्टी के ओपर जिस शिप के ओपर मुबैयना तोर पर वो जहरीला मवाद है आप उसका टूर करते वे वीडियो बना रहे हों और पिछली दफ़ा आप प्लेम टो फेम आपका हुआ हो लेट स्क्रीन कराची के आपने चार पांच प्रीट्स करके भूल गए हो तो मैं तो आपको बुजदारिश कहूंगा मैं आपको मतलब और दूसरे जाम नहीं लगाँगा मैं समझता हूँ कि यहां पर इस पर्टिकलर जो यह चीज हुई है इसमें जो मेरे सामने मैल गवरिनन्स सबसे बड़ी है वो यह है कि अभी तक क्यों नहीं वाज़े तोर पे कॉन्फिडन्स के साथ हकूमत ने आके मिनिस्ट्री ने आके यह नहीं कहा कि यह यह हुआ था गलत हो गया जो भी हुआ अब हम इनने इसको कंट्रोल कर लिया और हम कॉन्फिडन्स वो देते कि यह एक जो है वो टेरिटोरियल इशू नहीं है यानि कि यह और सिंध गावर्मेंट की कमिशनर के थूरू एक टेस्टिंग हुई टेस्टिंग के बाद मुईना तोर पर कमि यह इनकॉंपिटन्स हर जगा है मैं किसी के बचाना नहीं चारा मैं समझता हूँ कि इस वक्त अवाम को इतने दिनों बाद यह क्लियर हो चुका होना चाहिए था कि हुआ कि हुआ कि हुआ कि हुआ है यह पानी है यह और किसी किसम की पिलूशन है ना आपको पता था ना आपने पता करने की एक दिन के अंदर इतनी भी बादियुन नजर कोशिश की कि अगले दिन साथ लोग की अमबात रोकी से बच जा नथ सकते हैं और अभी तक नहीं पता और यह अली ज़ादी सब गल्ती किसी पर चड़ गए वीडियो बनाते हुए कि देखो जी किसी ने मास्क नी पहना हुआ वा वट इस दिस? अगें, I mean, that is more optics. For me, that is not the issue. For me, the issue is कि आप अभी तक प्रेस कांफरेंस हो चुकी होनी चाहिए थी. फेडरल और सिन गवर्मन्ट के और अथारिटी के एक्सपर्ट्स, इन्वारिमेंटल अथारिटी के एक्सपर्ट्स बैट के चार लोगों को प्रेस कांफरेंस करके के थ्रू, हगुमत की तरफ से राधर बहाब पे अवाम को कांफरेंस पे लेना चाहिए– कराची की अवाम को कांफरेंस पे लेना. आपने द गौकी गे एक जिए? इसको हमने फॉरन हैंडल कर लिया है अब यहां कुछ भी नहीं है लोग बैठे में चल रहे हैं वाक कर रहे हैं मास किसे लगाया बड़े तो मीडिया वाले भी मास लगाया बड़े लगाया बड़े तुम हाउस बंद हो बंद हो गया मेरा पहला सवाल होगा इस बात करने के बाद कोई अमबात हुई है जी साथ लोग और मरे तो नहीं वो क्या ये बात सामने आई है कि वो मजीद लीकेच की वज़ए से या इससे पहले जो हो चुका दा उस वज़ए से अब सियासत इससे हट के बात कर सके हैं अगली सेग्मन बात करेंगे अगर आप सेंसस से जाएं परमिन रेजिजिनस भी चलें दो करोड मान ले उसके अंदर कई अथॉरिटीज काम कर रही है ये casual attitude decide, 14 लोग मर गए, एक panic था और ये सिर्फ एक एक इलाके में नहीं था, इस तरह पैनिक था, बड़े बड़े schools बंद थे, अगले दिन इस ख़त तक खबर खतम थी ये सिर्फ 14 लोगों की अमवात नहीं है, ये दरम बरम आपका रहन सेन, specially district south में रहन सेन आपका पेट्रोलियम मसनुआत ना मिलने की अफ़वा पर पेट्रोल पंप्स पे लड़ाईयां हो रही थी, स्कूल बंद इस अफ़वा पर कर दिया गया के hazardous है, एर कॉलिटी जो के हमेशा हो जाती है, लेकिन इसलिए hazardous है, इसलिए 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 पॉईजन गैस है, और अगर मेर यह यह चीज़े हैं, प्रिकॉशन्स यह यह लेनी हैं, हम आपके लिए यह कर रहे हैं और इन्शालला दो-तीन दिन में बिलकुल इशू खताम हो जाए, नासर साइन शाय जाज़ाब ने सिंद्धुमत का मौकर दिया था, वो भी दिखाते हैं, दस के करीब अमवात हुई ह और धाई सो के करीब लोग अफेक्टिट थे, इस तरह की कोई नागहानी या इस तरह की इशूस अब सामने आते हैं, जब उनकी अडिन्टिफिकेशन भी अभी उस मरायल में हो, तो इस तरह की इशूस होते हैं, लेकिन अगर बिलकुली कोई एक्ट ना किया जाए, किसी कि इसकी इसमें नेगलिजनसी होगी, अगर किसी वजा से ये सिलसला हुआ है, तो उन पर एक्शन भी होगी होगी तो इसमें ज़्यादा एहलियत हो या ना हो, ये कमसकम ज़्यादा प्रफेशनल तो है, मलब ये पुजिशन ले सकते हैं ना जब आप इंटरें में और आपको डिजास्टर, मैनेजمن्ट या रिस्पॉंस सिस्टम जو है, वो में ज़्यादास्टर हैं, ये व… ने या होगी है, उसमें कॉर्डिनेशन भी नहीं है और इसमें क्लैरिटी भी नहीं है, कि हमारा रिस्पॉंस क्या होगा, इक्वेट हम है नहीं, लेकर एक्वेट होते भी, तो हमारी management का issue है और यह कराची में overall यह issue है अब पता है इल्जाम यह है के कोई coordination नहीं है different levels of government different authorities में और यह lack of coordination lack of knowledge of a response system and lack of expertise and lack of expert people doing things come down to lack of governance and lack of administration एक सेके एक इस वक्त हमारा commissioner कराची और commissionerator of कराची और government सिंथ का मुबैयना तोर पर रिपोर्ट यह कहती है के एक किष्टी के ओपर soya bean powder था उसकी वज़े से यह अमबात वी है अब पता है अली जैदी साहब उस soya bean powder की off-loading में तमाम मजदूरों का मास्क ना पहनने को as a सुबूत दिखा रहे हैं कि यह नहीं था तो अगर वो होता है बाद में तो अभी तक मतलब precautionary तोर पर ही सही लेकिन this is not how you govern people नहीं बट वो तो confidence दिखाना चाहरे थे कि now this is over बट वोज़ेंट more people died मैं वोई जानना चाहरे हूँ यह यह औरी off-load नहीं बट मैं इस बारे में clear यह नहीं हूँ कि उनकी इस बात करने के बाद लोग क्या इस वज़ा से मरे क्योंकि वो चीज़ अभी भी leak कर रही ही तो हमें नहीं पता क्या है तो वो पता होना चाहिए ना लेकिन सिंध हकूमत कहती है यह नहीं सिंध हकूमत कहा रही है हम आप साइगे जब ब्रेक लेके वापस आएंगे तो यह कराची के अंदर एक confusion और एक tragic situation create हुई उस confusion और incompetence की वज़े से और इसके अंदर बहुत सारे participants थे जो सबसे ज़ादा bluster से सामने आए जाहर है वो सबसे ज़ादा तमकीद अब खा रहे हैं एक break जब ले लेंगे तो उसके बाद हम पड़े एक आपने बात की और यह बहुत बड़ा हमारे साथ problem है कि जो bluster से सामने आए वो criticize तो हो रहे हैं अभी तक किसी को नहीं पता कि इसमें actual जमेदारी minister की थी केपीटी की थी प्राविंस आफ सिंध की थी local government की थी कमिशनर की थी environmental protection agency की थी किस की क्या-क्या जमेदारियां थी कौन ये जमेदारी पूरी कर सका नहीं कर सका इस चीज का कुछ नहीं पता है बस एक चीज पता है क्योंके एक चीज जो होनी थी वो किसी ने नहीं की लेहाज़ा सब भी मेरे खाल से तो समझे जाने चाहिए सभी है एक ब्रेक लेंगे ये मतलब सब का मतलब मेंसे जो भी जम्मेदार था पर जो चीज होनी चाहिए थी वो नहीं हुई जिसकी करफ से भी होनी चाहिए कम असकम पहले दिन अगर tragedy थी तो दूसरे दिन तो बहुत सारे लोग इसको अवैड़िबल समझते अगर emergency measures in place होते आप लोग की क्या रहा है facebook.com आट agenda 360 समा हमारे twitter handle एक ग्रेक लेकर जब वापस आएंगे तो इस लेवल का ही confusion शायद वफाक और PTI की दीगर और हकूमतों में है उसके बारे में बात करेंगे नहीं मशर्फबट साहब हमारे साथ हो की पहुचें Welcome back इमरान खान साहब का साथ चोड़ते चोड़ते पीमल काफ जब इमरान खान साहब के साथ आखिरकार जुड़ गई और हाजर खत्रा कमस कम टल गया तो उसके बाद चौदरी शुजाद साहब ने एक पार्टिंग शॉट पायर किया है वईत साहब उन्होंने का है कि ये इमरान खान साहब के जो इर्दगर्द लोग है वो उनकी छाटी करें और वो देखें कि ये उनके लिए एक बाईसे मसीबत हैं बागर्ण लिया है ये वरनिंग चौदरी शुजाद साहब तारीखी तोर पर पिछली हकومतों को भी देखे जा चुके है और वो औरनिंग आक पैकिन के साहथ ही दी जाती है लेकिं चौदरी शुजाट जिस हुकूमत को छोड़ दें तो उसका मतलब है कि उसके बुरे दिन आने को है लेकि छोड़ा नहीं चोड़ेंगे प्रवेजद साथ या चोई निसार साथ के हवाले से आपके शुजद साथ से फिर दूसरे चोई साथ की तरफ चलते हैं अच्छा चोई शुजात साब का असल में कहलें कि जब एक बिल्कुर रिलैक्स हो गई थी दोनों साइड उन्होंने फिर एक बियान से थोड़ा सा जिन्दा रखा है उस प्रेशर को और हान साब को फिर कहा है कि आपने जो आपके अंदर ऐसे लोग हैं जो आपको गलत रिपो ये है कि दूसरी जानिब जो हान साब की साइड है वो भी अभी उस तरह क्लियर नहीं है वो शाक कुसी जगा पे है हास्तोर पे जो मुलाना फद्रुर रह्मान ने इतना बड़ा दावा कर दिया कि हकुमत गिराने पर उन्हें अशुरस दी गई थी और फिर उन्होंने कॉल प्रवेज लाही ने बेवकूफ बनाया फद्रुर रह्मान साब को ये कह के कि हकुमत चली जाएगी फिकर नहीं करो यहां से जाओ या फिर उन्होंने ऐसी बात कर दी जो कि खान साब के इंटरस के खिलाफ थी और खान साब की मेंडेट के अलावा थी मैं हैदर भाई आप एक भबर दे दूँ अभी तक इसको नहीं था मैं डिसकस का रहा हाँ हान साब ने जब मुझाकरा चल रहे थे उन दिनों एक बड़ी अजीब और गरीब बात की प्रवेज लाही साब से तो वो नराज भी हूए उन्होंने क्या किया लेकिन वो उनकी अपनी जमात है एक उनका सियासी बैगराउंड है रहकर खाओ है वो चोई साब बड़ा उन्होंने नराज होगे वो जनाब लाहूर वापसा आगे मुझाखरा छोड़ दिये दो दिन जब गुजरे कोई बात नी बनी फिर उन्होंने दुबारा राप्ता करके कहा कि आप ही करें लेकिन एक और एहम बात है कि पर्वेज़ लाही साब मुझे जो पता चला है रिलाईबल सोर्सी से के चोई साब मफ़चोंच तो करते थे लेकिन कुछ मफ़चोंच मफ़चोंच में वो नहीं भी थे उनके भग़ेर भी मॉलाना से मफ़चोंच रूए हैं कुछ शक्सियार से जिसमें प्रवेज लाही मौजूद नहीं होते थे वो एक गरंटर जरूर थे वो फैसिलिटेटर जरूर थे बस इतने काफी है अच्छा फैर वो प्रवेज लाही साब अब ये मैं आपको फ्राम दी हॉर्सिस मौट आपको बता रहा हूँ कि ये कन्फाम है कि वो गरंटर थे वो फैसिलिटेटर थे बास बातों का उनको हुद भी नहीं पता प्रवेज लाही साब को अच्छा लेकिन जो दरने से पहले एवन मार्च से पहले मौलाना फद्रूर रह्मान से चोधरी बरादरान की मुलाकाते हुई थी उदर ही शक शुरू हो गया था हान साब को जारे उनको रिपोर्टस आती हैं इंटेलिजेंस रिपोर्टस और उस पे वो बहुत ज्यादा यकीन भी करते हैं तो शक तो शुरू हो गया था लेकिन आप कर कुछ नहीं सकते थे कि उन्हीं को कहना था प्रवेज लाही साब को कि आप जाके बातें करें मुझा करें और मुलाना को राजी करें वो तो हो गया लेकिन आप मुलाना ने निया पिंडोरा बाक्स खोला लेकिन एक बात क्लियर है कि आप मूव देख लिया करें चोधरी ब्रादरान या मुस्टरी काफ की के एक दम ये शुरू हुए हैं उन दिनों जिन दिनों मिया साब ने बाहर जाना था जिन दिनों इन पे खान साब का और भी मामला एक्स्टेंशन का मामला था इस तरह के मामल दिया फिर जब वो महौल बना एक दम फिर ओ दुबारा राजी होगे अगरचे बड़े नराज़गी शोव भी का रहे थे लेकिन राजी होगे इस से लगता ये है कि ये फिल हाल आरजी तोर पे ये राजी हैं ये कुछ हरसे बाद हो सकता है बजट के लिए लोग चाहते हो कि चले बजट अब करीब है तो वो मामला तो उसमें खराबी ना हो या फिर वाकई अब उन्हें लगता है कि मौशियत मजीद खराब ना हो जाए कि अब आपोजिशन जो कह रही है कि अलेक्शन कराने हैं कोई कह रहा है इन होस्ट चेंजिज ये सारे मामला आगे भी तो द अब आपोजिशन तो महंगाई है बेसिकली जी जी अब दो बाते हैं बड़ी अच्छा सवाल आपने किया दोनों बाते हैं एक बात जो आपने आपोजिशन महंगाई की बात की उसमें तो सबसे बेस्ट मिसाल जो है वो कल हुई है जब कबीना इजलास हुआ हमने ये एक्स एक टॉप कहलें के फोरम है वहाँ पर वजीर आजम वुज़रा के सामने एक क्वेस्टन किया कि जनाब बिजली इतनी महंगी है दो सो सोला अरब रुपे की सबसेडी हम दे रहे हैं वो कहां जाती है सबसेडी अब वो किसको पूछ रहे हैं सब वो पुरानी बात नहीं है क वो को पूछ रहे हैं अपने वजीरों को अपने वजीर आजम को पूछ रहे हैं कि 216 अरब रुपे की सबसेडी कहां जाती है इसका हिसाब देना चाहिए लेना चाहिए कि बिजली फिर भी महंगी क्यों है प्राइम मिनस्टर ने इसका फौरण ऐसाब लगा है कि इस पर ग कमसका में एक बहुत वाज़ हकीकत रही हो उस मुलक के अंदर तमाम काबीना को अमूमी तोर पर ये पता नहीं होना चाहिए कि अगर सबसेडी है तो वो कहां जा रही है मतलब ये सवाल इतना हिरानकुन तोर पे मुराओ साइध साब को देर साल बात क्यों याद आया बिलकु sırई बात है मुईद बात है सारे सवाल इस सवाल पे आते है ये भी के एक और वो कोई ऐसे वजीर भी नहीं है कोई घी डिया के वजीर नहीं है ना कोई M.K.M. के है ना कुछ Q.L. के हैं वो तो बड़े एक्टिव हैं, हान साब के कृरीब हैं, आहम वजारत है, मौसलात के पास. यह तो पूट की निशानी है ना जो आप कह रहे हैं, यह बात नहीं है कि उनको पता नहीं है, बलकि यह तो एक दूसरे के उपर अल्जमात की निशानी है. जी जी यही यही मसला है ना के इनको आपको दो इजलास पहले कबीना के देख लें जो फ़ाज चोजी साब ने पंजाब हकूमत और सुभाई हकूमतों की बात की कि उनकी वज़ा से बैड गुवर्नस की वज़ा से हमें गाई और हमारा हम वफाकी हकूमत भी हमारी फारग हो जाएगी अगर यह नहीं अब देखें वो चैप्टर सोड़ा हल हुआ अब नया निकला आया अपने ही वज़ीर ने नहीं बात कर दी के भाई वो सबसेडी कहां जाती है दूसरी जानिब जो हैदर भाई कहां है यह आपको बता दूँ के आपको पहले भी प्रोग्राम में यह बताया था कि मुस्लम ली नून जो है वो इस वक्त मुक्तदर हलकों के बहुत ही करीब है वो जैसे क्यों लीक का समझाजा जाता है और भी कुछ जमाते कि वो अपना अब उनका नहीं होता हुने जो कहा जाता वो पहले है इसकी तरह मुस्लम लीग नून का भी ये है कि उस वक्त एक्टिव होंगे उस वक्त आएंगे और एक दम सारा जब ये होगा कि अब जनाब तब्दीली आनी है यानी है यानी कि ये मेल काफ तो नहीं जोईन किये लेकिन काइद वाली टोपी पहनना शुरू हो गया है ने और पीटियाई भी जोईनी के बड़ तब्दीली वही लाएंगे कह रहे हैं है ये खबर आपके शो की नाम कर दे वो आहमतरीन बात ये है ये बड़ी जबरदस एक कुछ से कुछ चार पांच दिन पहले तक तो ये सुर्टेहाल थी और चल रहा है मैं बड़ा हिरान था कि अब तो सैटल हो गया चोधरी प्रवेज लाही जो है उन्होंने रिलाइबल सोर्सी से के बकैदा कमपेंड शुरू की वजारत आला के लिए अच्छा उन्होंने कुछ लोगों को जाकर कहा भी कि आप हमारी तरह और वो सियासी गराने हैं उन में बहुत सारे लोग हैं हमारा और उनको किसी और ने भी कहा है क्लियर मैसेज दिया है कि आप अब जुकाओ इन की तरफ कर लें ये वो ही इलेक्टिबल्स ये वो ही लोग हैं जो आपको पता है हर दोजार अचारा में तद्दिल होते हैं जो हवा जी जी हवा का रुख देखते हैं वो सारा ये वो अब उनको चोधरी इसकी तरफ कहा जा रहा है और एक बड़ी मज़धार बात बता दूँ जराय के मताबिक एवन एक शक्स को इन में से एक आहम शक्सियत ने कहा कि अगर आपको आप हमें जाइन कर लें क्यों लेक किसी बंदे ने कहा एक आहम सियासी गराने को तो वो अब नोन में भी रहे हैं पीटी आई में भी तो वो आगह से कह रहे हैं नहीं मैं तो अभी उदर ही अपना नोन लीग में रहूंगा या पीटी आई फिर आगे से काफ लीक की सीनियर शक्सियत उने कहती है अगर यही बात आपको शेदीष गाले तो फ데 Ini काल झांभे हैं यह कि प्रवेदलाई वजीर आला हो जे तो आपको क्या इतराज है इसका मतलब ये है शबाज श्रीफ हो वो चोधरीज हो वो जीडिये हो वो और इतहादी हो वो मुस्लिम लिग नून हो वो सारे इस वक्त अकटे हैं हुकूमत का वो हाल है जो के दरहकीकत जो के शेख रशीद साब अपने अफसानों में पीपल्स पार्टी की हुकूमत का देखते थे यानि के अभी गई कभी गई ये हुआ वो जब तक महिंगाई का कोई ना कोई का कंट्रोल नहीं है अटनी साइला अंस्टेबली रह गी हुक क्या क्या हैं अबर्ट साब एवन आपने शेख रशीद साब ने भी कल कभी ना में बड़ी दुमादार उन्होंने खताब किया है मिंगाई पे उन्होंने भी कहा है कि आप अब फर्स करें आटा का समझते हैं आटे का थोड़ा सा हल हो गया है तो बाकी चीज़ें तो वहीं आया क्यों था जी मुईद भाई ये उन्होंने कल कभीना इजलास में बताया है कि मैंने एफाई एको बीस सवाल कहा था कि इसके जवाब चाहिए लेकिन उन्होंने कुछ मेरा हचार पांच के जवाब दे दिये जो के सब अच्छे के होंगे जो लग रहा है लेकिन उन्हों نے باقی نہیں بتائے مثلاً یہ بھی بتانا ہے کہ کس کس کا قصور ہے کہاں سے ہوا کیسے ہوا یہ سارے کوئی بیس سوال جو انہوں نے دی ہیں اب بیس سوال ویسے بیس کا بڑا یہ ہنسہ جو مریم نواز کو بھی اور پروید رشید ان کو بھی ایف آئیے بیس سوال دیتا ہے لیکن یہاں پر پرائیم منیسٹر نے ایف آئیے کو بیس سوال دیئے ہیں کہ آٹے کا بتائیں لیکن ابھی تک وہ نہیں آئی اور ایک اور اہم بات آپ کو بتا دوں ایک وزیر وفاقی وزیر جو ہیں وہ اس رپورٹ کے انتظار میں ہیں آہ اس رپورٹ کے آنے کے بعد وہ ضرور ایک دوبارہ بولیں گے اور دماغہ حیز آہ ان کی باتیں ہوں گی آہ ان سے میری بات ہوئی ہے وہ انتظار میں ہیں کیونکہ انہیں پرائیم نیسٹر نے کہا ہے کہ حضور تھوڑا وقت دے دیں یہ رپورٹ آ لینے دیں پھر دیکھیں ہم ایکشن لیں گے پھر آپ کو تھوڑا سکون آ جائے گا لیکن ایک آخر میں ہمارا شو ختم ہو رہا ہے یہ چوہی نسار صاحب کی کیا سٹوری ہے ہاں آہ محید بھائی وہ ان کا یہ ہوا کہ ان کے ایک قریبی عزیز جو ہیں انہوں نے آہ دار صاحب عساق دار صاحب سے ان کا پرانا تعلق ہے اور جاری ہے لوگ شہباز شریف صاحب کا سمجھتے ہیں وہ تو ہے لیکن دار صاحب سے بھی ان کا فیملی بڑا اچھا رولیشن ہے ان سے آہ ایک عزیز نے فون کیا دار صاحب کو کہا کہ آہ چوہی نسار صاحب لندن ہیں تو آپ ایسا کریں آپ کا ظاہر ہے پہلے بھی بڑا اچھا کردار رہا ہے آپ جانتے ہیں تو آپ انہیں منا کے نا تو میاں صاحب سے ملا دیں اچھا آپ بھی منانا ہے انہیں کہ اب ہاں جی اور مزیدار بات آگے سنیں انہیں کہا کہ آہ لیکن یہ دیکھیں نا وہ آپ نے بتانا نہیں ہے میرا بڑے غصے والے ہیں تو میں مجھے تو انہوں نے نہیں کہا میں تو حدی آپ کو جو ہے یہ اپنی طرف سے آہ کیا آپ مصار صاحب کو منا لے تھے کہ ہاں جی اور پھر دار صاحب ظاہر ہے وہ وزیر حضانہ رہے ہیں وہ اتنی زبردست شخصی ہے وہ ایسے تو نہیں ہے کہ وہ انہیں پتا نہیں تھا کہ کیا ہو رہا تو انہوں نے صاحب انکار گیا انہوں نے کہا میں میاں صاحب کی مرضی جانتا ہوں میں نے اس بات میں آنا ہی نہیں ہے میں نے نہ منانا ہے نہ میاں صاحب کو کہنا ہے لیکن یہ ضرور کیا دار صاحب نے یہ بات انہوں نے میاں صاحب تک پہنچا دی اور وہاں سے ہوتی ہوتی میرے تک پہنچ گی اور میرے ذریعے ساری آپ تک یہ بات پہنچی ہے آخری ہاں یا نہ میں جواب دے دیں کوئی ایسی بات پہنچی ہے کہ مریم نواز صاحبہ جا رہی ہیں یا نہیں مریم نواز کا تو یہی پتا لگتا ہے کہ وہ جانا ہے انہوں نے وہ جا رہی ہیں آپ کتنی دفعہ کہہ چکے ہیں یہ کتنی ہر شو پہ آپ کہتے ہیں وہ جا رہی ہیں لیکن ابھی تک گئی نہیں ہے نہیں جا رہی ہیں آلٹی میٹلی جانا ہے لیکن رکاپٹے بڑی وہ تو میاں صاحب کی بھی آپ کا پتہ ہے بڑی رکاپٹے تھی ووٹ کو عزت ملنے گا انتظار نہیں وہ تو واپس میرے خیال سے واپس آنے کا ٹائم بھی تو ہے نا الیکشن سے پہلے واپس بھی تو آنا ہے نہیں یا الیکشن نہیں جیتنا ہے الیکشن بھی تو جیتنا ہے وہ تو دیکھا جائے گا ابھی تو جانا ہے ابھی جانا ہے کچھ پتہ نہیں ہے بہت بہت شکریہ نایم اشرف بڑھ صاحب رائے کے منتظر رہیں گے انشاءاللہ کل ایک بار پھر ساتھ بچ کے پاس پڑھٹک آپ کے سامنے حاضر ہوں گے ایڈ جنڈا تری سیٹی ساماما ہے ٹوٹر ہینڈل ہے ایڈ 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 میرا ٹوٹر ہینڈل ہے کیپ آچھیں